हिमाचल प्रदेश में इको टूरिज्म को बढ़ाने के लिए भरसक प्रयास किए जा रहे हैं और इको टूरिज्म विभाग ने प्रदेश भर में 122 साइट को डिवेल्प करने के लिए प्रयास तेज कर दिए हैं। हमीरपुर में भी इको टूरिज्म के लिए चयनित साइट पर निरीक्षण किया गया है। हमीरपुर पहुँचे इको टूरिज्म के सचिव व forest chief conservator Sanjay Sood के अनुसार इको टूरिज्म को बढ़ाने के लिए पूरे प्रदेश में बढ़ावा देने के लिए काम शुरू हुआ है और इसी के चलते हमीरपुर जिला में भी इको टूरिज्म साइट्स को चिन्हित किया गया है। बाबा बालकनाथ, त्योरसी, टौणी देवी और नदौन में इको टूरिज्म के साथ जोड़ा जाएगा। इको टूरिज्म के लिए वन विभाग की मुहिम तेज हो गई है और इको टूरिज्म के माध्यम से लोगों को भी आर्थिक मुनाफा होगा तो प्रदेश सरकारों को भी आमदनी होगी। विभाग का लक्ष्य आमदनी को बढ़ाने के साथ साथ नेचर को सुरक्षित रखते हुए कार्य करने के लिए काम करना है। मंडी जिला के जंजैली, रोहड़ू के ललोट, पालमपुर के बिडबिलिंग में आगामी दिनों में इको टूरिज्म शुरू होगा। इको टूरिज्म के सचिव संजय सूद ने बताया कि इको टूरिज्म को बढ़ाने के लिए प्रदेश में प्रयास शुरू हैं और हमीरपुर जिला में भी इको टूरिज्म के लिए साइट चिन्हित किए गए हैं, जिनमें जल्द ही इको टूरिज्म साइट तैयार की जाएगी।
इस सब पर मैं ये कहना चाहूँगा कि मुझे आज बहुत खुशी हो रही है, उसकी अनुभूति हो रही है कि मुझे काफ़ी समय बाद आज हमीरपुर आने का मौका मिला और आप सबसे मिलने का भी मौका मिला, तो इसलिए मैं मतलब काफ़ी खुश हूँ। और जहाँ तक आपने बात की इको टूरिज्म की, जिसको हम प्राकृतिक पर्यटन भी कहते हैं, तो सभी जानते हैं कि हिमाचल एक अत्यंत सुंदर प्रदेश है, इसको देवभूमि के नाम से जाना जाता है, तो इसमें अपार संभावना है इको टूरिज्म की। तो अभी भी मैं ये कहना चाहूँगा कि प्रदेश सरकार पूरी तरह से इसमें चेष्टा कर रही है कि इको टूरिज्म को कैसे कैसे बढ़ावा दिया जाए, और उसके लिए एक इको टूरिज्म हमारे पास विंग है जो वन विभाग के तहत काम कर रहा है। उसके माध्यम से हम एक पूरी योजनाएँ बना रहे हैं क्षेत्र क्षेत्र के हिसाब से, और उन योजनाओं को क्रियान्वयन करने की कोशिश की जा रही है। तो हमारा लक्ष्य ये है कि कुछ इको टूरिज्म के माध्यम से जो हमारा लक्ष्य, मैं ये कहना चाहूँगा कि लक्ष्य ये है कि एक तो लोग प्रकृति से जुड़ें, पहली बात, और जो लोग, जो आम जनता है, उस स्थानीय जनता जो है, उनको भी उस पर्यटन से कुछ फायदा हो, उनको भी रोजगार के जो जो हैं उपलब्ध हों, जो साधन उपलब्ध हों, और साथ ही साथ लोग प्रकृति से के साथ जुड़ें, और फिर उससे जैसे जैसे जुड़ते चले जाएँगे तो उससे जो है प्रदेश को भी फायदा होगा, आर्थिक स्थिति दृष्टि से भी फायदा होगा और वो सामाजिक दृष्टि से भी फायदा होगा। अपनी ओर से मैं ये कहना चाहूँगा कि हमने एक साल से लगभग कार्य योजनाएं बनानी शुरू करी हैं, तो 122 साइट्स हमने पूरे प्रदेश में चिन्हित करी हैं जहाँ पर इसकी संभावना है। तो हम वहाँ पर जो लोकल कमेटियाँ उनके गठन पे हमारा हमारा ज़्यादा जोर है, उनको जोड़ के कैसे कैसे इको टूरिज्म को हम पूरे प्रदेश में बढ़ावा दें। तो अभी उसी आ, मतलब इसी जो योजना के तहत मैं यहाँ हमीरपुर में भी आया, यहाँ भी अत्यंत संभावना है। यहाँ का मुझे डीएफओ और कंजर्वेटर दोनों रहने का सौभाग्य मुझे प्राप्त हो चुका है, तो मैं जानता हूँ कि कहाँ कहाँ इसकी संभावनाएं ज़्यादा हैं।
तो कुछ क्षेत्र हमने चुने हैं, मैं यहाँ के जो लोकल स्थानीय अधिकारी हैं, डीएफओ हैं, कंजर्वेटर, उन सबसे मिलकर ये चाह रहा हूँ कि भाई इन क्षेत्रों में इको टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए किन किन सुविधाओं की ज़रूरत है और क्या क्या हमको आगे करना चाहिए। तो उसी तरह से, उसी दिशा से मैं ये प्रयास करने के लिए यहाँ पहुँचा हूँ आज। देखिए, जो मैं पहले कहूँ कि रोजगार के जो सृजन है उस तरह से होगा कि रोजगार तो मिले ही मिले, साथ ही साथ प्रकृति से भी लोग जुड़े और प्रकृति को किसी तरह से कोई हानि भी ना हो। अब जैसे टेंट आप लगाते हैं, उन टेंट पे लोग रा, रा, रात में अगर रहते हैं, स्थानीय उनको जो लोग हैं उन वो उनकी पूरा जो है उसका मैनेजमेंट करते हैं उन टेंट्स का, तो उससे जो आम जो लोग हैं, आम आसपास के जो स्थानीय लोग हैं उनको भी फायदा होगा और साथ साथ सरकार को भी फायदा होगा। जो भी कोई आदमी व्यक्ति बाहर से आएगा यहाँ इन क्षेत्रों को में विजिट करेगा तो वो इधर की जो आमदनी को तो बढ़ावा मिलेगा ही मिलेगा। तो हमारा लक्ष्य ये है कि मतलब किसी क्षेत्र के हिसाब से उसकी एक विशेष योजना है हर क्षेत्र के लिए। जिन जिन चीज़ों की सुविधाएँ जहाँ होंगी, कहीं पर नदियाँ हैं, कहीं पर पहाड़ हैं, कहीं पर हमारे पार्क्स हैं बहुत बड़े बड़े, तो उनको मद्देनजर रखते हुए, उनको दृष्टिगत रखते हुए हम उस तरह की योजनाएँ तैयार कर रहे हैं। अब जैसे आपको मालूम है कि हमारा जो देवट का क्षेत्र है, हमारा जो नदौन का क्षेत्र है, टौनी देवी का क्षेत्र है, इनमें अपार संभावनाएं हैं, तो उन क्षेत्रों के हिसाब से हम योजनाएं बनाने जा रहे हैं। देखिए, इको टूरिज्म को धार्मिक स्थलों के अलावा अलग किया नहीं जा सकता है। जहाँ इको टूरिज्म, देखिए हिमाचल का तो हर क्षेत्र ही धार्मिक है, तो जहाँ जहाँ इको टूरिज्म के स्थल होंगे वहाँ पर धार्मिक क्षेत्र तो रहेंगे ही। तो हमें पूरी तरह से उसको एक पूरा कंप्लीट दृष्टिकोण से देखना होगा कि क्या क्या चीज़ें कहाँ कहाँ कराई जा सकती हैं। मान लीजिए आप देवट क्षेत्र में अगर आप लोगों को ठहराते हैं तो मतलब सभी को मालूम है कि वो देवट के मंदिर में तो जाएंगे ही जाएंगे, तो वो धर्म धार्मिक क्षेत्रों से भी जुड़ेगा, वहाँ की लोकल जो वनस्पति से भी जुड़ेगा और जंगलों के जो में लोग आ, का जो आवाजाही रहेगी जो है उससे भी लोगों को बहुत सारा फायदा। सरकार का पूरा फोकस है। जो मैं आपको कह रहा हूँ कि 122 साइट्स जो चिन्हित हैं उसमें से इस समय 23 साइट्स अभी चल भी रही हैं, वो, वो उनकी वो चालू हो चुकी हैं और वहाँ से आमदनी भी लोग आ रही है, प्रदेश सरकार को भी आमदनी आ रही है और स्थानीय लोगों को भी उसमें आमदनी आ रही है। और मैं समझता हूँ कि धीरे धीरे करके ये कॉन्सेप्ट आगे बढ़ेगा। पर मैं वही आपको बारी बारी कह रहा हूँ कि हमारा लक्ष्य अब सिर्फ आमदनी बढ़ाना नहीं है, ये भी सुनिश्चित करना है कि जंगलों को या हमारी प्रकृति को किसी तरह का भी कोई नुकसान ना हो। और वो तभी संभव है जब हम मिल मिल बैठ के इस की योजना बनाएंगे, स्थानीय लोग हमारे साथ रहेंगे, वन विभाग के अधिकारी या फिर इवन टूरिज्म डिपार्टमेंट के अधिकारी भी मिलकर उस योजना को बनाएंगे और फिर उसमें क्या क्या हमें करना है और क्या क्या नहीं करना है, उन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए इसको क्रिया क्रियान्वयन करेंगे। अब बहुत सारे रेस्ट हाउसेज भी हमने इको टूरिज्म में लिए हैं इस समय, तो मैं समझता हूँ कि उनमें बहुत अच्छे हमारे रिजल्ट आ रहे हैं, उनकी मेंटेनेंस भी अभी अच्छी हो रही है और जो लोगों से हमारे को फीडबैक मिल रहा है वो भी काफ़ी अच्छा आ रहा है। जहाँ जहाँ कोई कमियां हैं उनको हम समय पर प्रयास करने की कोशिश कर रहे हैं। ऑनलाइन बुकिंग्स होनी है रेस्ट हाउस के अंदर, तो मैं समझता हूँ एक प्रयास है, छोटे स्तर पर हो रहा है, इसको धीरे धीरे आगे बढ़ाने की ज़रूरत है। नहीं देखिए, मैं तो कह रहा हूँ अकेले हमीरपुर क्यों, पूरा हिमाचल में आपको कह रहा हूँ कि इस बारे में उसमें बहुत सारी संभावनाएं हैं। अभी कुछ समय पहले मंडी में हमने तीन चार क्षेत्र जो आपका जो है जंजाली क्षेत्र है, अत्यंत अपार संभावना है उसके अंदर, उसकी कार्य योजना हमारी तैयार हो चुकी है। इसी तरह से जो रोडू के आसपास जो हमारा क्षेत्र है, लरोट या जिसको आप तो चांशल वैली का क्षेत्र, उसकी कार्य योजना हमने तैयार कर दी है। पालमपुर का बीड़ बिलिंग क्षेत्र जो है उसकी कार्य योजना हमने पूरी तैयार कर दी है और उसमें उस उन योजनाओं के क्रियान्वयन के लिए हमारे पास टूरिज्म डिपार्टमेंट से पैसा भी आ चुका है कंसर्न डीएफओ के पास, तो वहाँ पर अब वो क्रियान्वयन हो रहा है। तो अब उसी दिशा में हम आगे और भी क्षेत्रों में बढ़ रहे हैं कि आगे हम योजना कैसे तैयार करें ताकि पूरे जो हिमाचल है उसमें समान रूप से इसका इको टूरिज्म को बढ़ावा दिया जा सके। क्योंकि मेरी मेरा एक मानना है कि हिमाचल का हर क्षेत्र जो है वो इको टूरिज्म की दृष्टि से लाजवाब है। मैं इसको बहुत उससे कह रहा हूँ, बहुत सारे मुझे देश विदेशों में भी घूमने का मौका मिला। तो अगर हम चाहें मतलब सही दिशा में आगे बढ़ें तो बहुत संभावनाएं हैं और उसमें बहुत अच्छे रिजल्ट्स आने की संभावना अगले दो तीन साल के अंदर अंदर।